हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel H P G K tricks with Prem में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एच पी पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम के लिए मॉक टेस्ट नंबर 23 लेकर आए हैं और और ये दोस्तों कांस्टेबल की सीरीज़ का अंतिम मॉक टेस्ट होगा जो कि हिंदी का है और ये मॉक टेस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो वीडियो का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? बताइए दोस्तों, इन चार ऑप्शनों में से कौन सा अशुद्ध है? और दोस्तों अशुद्ध होगा आपका उज्ज्वल, ठीक है। उज्ज्वल में हम उ डबल आधे ज का और व ल, ठीक है, ये शुद्ध शब्द है। उज्ज्वल इस तरह से लिखते हैं, ये जो है आपका रॉन्ग हो जाएगा, यानी अशुद्ध है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, question number second. Question number second है, नायक शब्द का विच्छेद होगा। तो ये चार आपके ऑप्शन है, बताइए दोस्तों कौन सा होगा इसमें नायक, नायक शब्द का विच्छेद। देखिए दोस्तों, नायक जो है आपका स्वर संधि का प्रकार है और स्वर संधि में ये अयादि संधि का टाइप है और इसमें जो है इसका जो राइट आंसर होगा होगा ऑप्शन नंबर सी, ने जमा अक, ठीक है, याद रखें ने जमा अक। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, आंख का कांटा होना। ये चार आपके ऑप्शन है, बताइए दोस्तों इस चार इन चार ऑप्शनों में से कौन सा जो है सही हो जाएगा। और दोस्तों इस क्वेश्चन का सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, बुरा लगना। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? ये चार ऑप्शनों में से कौन सा शब्द जो है अशुद्ध है? और दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, ये त्योहार है ये अशुद्ध है क्योंकि त्योहार में हम सिंगल मात्रा का प्रयोग करते हैं, ठीक है, त्योहार, और बाकी ये सभी शुद्ध है, इनको भी ध्यान रखें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, निम्न में से किस शब्द में विसर्ग संधि है? बताइए दोस्तों इन चार ऑप्शनों में से विसर्ग संधि किस में है? देखिए दोस्तों सज्जन आपकी व्यंजन संधि है, ठीक है। बात करें सदैव, ये आपकी स्वर संधि है और स्वर संधि में ये वृद्धि संधि है। कौन सी संधि है? वृद्धि संधि है। और नरेंद्र आपकी स्वर संधि है और स्वर संधि में ये आपकी गुण संधि है और अतएव ये आपकी विसर्ग संधि है, ठीक है। Next question, question number six, निम्न में से एक शुद्ध वर्तनी चयन कीजिए। ये चार आपके ऑप्शन है। Very very most important question ये है दोस्तों, आपने बताना है कि इसमें कौन सी शुद्ध वर्तनी है और इसको आपने कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, स स स ह यानी कौन से व्यंजन कहलाते हैं? ये चार, श स और स और ह। तो बताइए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? और दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी। देखिए दोस्तों अगर इनकी बात करें इन चार स स और ह की, तो ये जो है ये जो है उस संव्यंजन भी कहलाते हैं, ठीक है। संघर्षी के साथ उस संव्यंजन भी ये कहलाते हैं। इसको भी, इस पॉइंट को भी आप याद जरूर रख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट्थ, ए और आई वर्ण क्या कहलाते हैं? ये चार आपके ऑप्शन है। और दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, कंठ तालव्य। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? Very very most important question है दोस्तों, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसको आप स्टार लगा लें। और दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका वर्ण। भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है वर्ण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ, तीन लोक से मथुरा न्यारी का अर्थ बताइए दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होना चाहिए? तीन लोक से मथुरा न्यारी का अर्थ, तो इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, सबसे अलग रहना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन सा शब्द नदी का पर्यायवाची नहीं है? ये चार आपके ऑप्शन है। और दोस्तों अगर सरिता की बात करें, ये नदी का पर्यायवाची शब्द होता है। तरिंगणी भी आपका पर्यायवाची शब्द होता है नदी का। और निर झरणी ये भी आपका नदी का पर्यायवाची शब्द है। यदि तरंगणी की बात करें, ये आपका नाव की पर्यायवाची का शब्द है, ठीक है। नाव का पर्यायवाची शब्द है तरंगणी, ये तरणी, सॉरी तरणी। और यदि इसमें हम छोटी मात्रा का प्रयोग करें तो ये हो जाता है सूर्य का पर्यायवाची शब्द। याद रखें, सूर्य का पर्यायवाची शब्द के लिए छोटी मात्रा का प्रयोग और बड़ी मात्रा का प्रयोग होगा तो नाव होगा, ठीक है। मैंने पिछली वीडियो में बताया है तो आप उसको भी देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve है आपका, सूर्य उदय में संधि है। बताइए दोस्तों, सूर्य उदय में कौन सी संधि है? स्वर संधि का प्रकार है सूर्योदय, और कौन सी संधि है इसमें बताइए। और दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, सूर्योदय में आपकी गुण संधि है। यदि हम सूर्योदय का संधि विग्रह करें यानी संधि विच्छेद करें तो इसका होता है सूर्य धन उदय, ठीक है, इसको भी आप याद रख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बच्चा दिन भर रोता है, इस वाक्य में क्रिया विशेषण का विधेय, क्रिया विशेषण का भेद होगा। तो बताइए दोस्तों, बच्चा जो है दिन भर रोता है, कौन सा क्रिया का भेद इसमें होगा? ये चार आपके ऑप्शन है। और दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, इसमें जो है समय का बोध हो रहा है यानी कालवाचक क्रिया विशेषण ये होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वह धीरे धीरे मुस्कुराने लगा। तो इसमें क्रिया का कौन सा, क्रिया विशेषण का कौन सा भेद है बताइए। ये चार आपके ऑप्शन है। और दोस्तों इसमें होगा आपका रीतिवाचक क्रिया विशेषण। यदि हम रीतिवाचक क्रिया विशेषण की बात करें तो इसमें आपका धीरे धीरे, अचानक, एकाएक इस तरह के वाक्य आए तो वो है रीतिवाचक के होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, वह पढ़ाई कर चुका है वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो बताइए दोस्तों कौन सी क्रिया होगी, वह पढ़ाई कर चुका है। और ये, और दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी द संयुक्त, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जो कि इस वीडियो का अंतिम और लास्ट क्वेश्चन होगा। Very very most important question है दोस्तों। निम्न में से नासिक के नासिक के व्यंजन कौन सा है? तो बताइए दोस्तों इन चार ऑप्शन में नासिक के व्यंजन कौन सा है इसमें? और इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी। और दोस्तों आपने बताना है कि आपके 16 में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं और आपकी तैयारी किस तरह से चली है, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक का बटन जरूर दबाएं। धन्यवाद, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में जियो के सेशन में, ठीक है।